तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे ITI Course Stenography Hindi के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि आखिर स्टेनोग्राफी का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का Eligibility क्राइटेरिया क्या है, और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे स्टेनोग्राफी हिंदी के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर स्टेनोग्राफी का कोर्स आखिर होता क्या है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि स्टेनोग्राफर वह प्रोफेशनल व्यक्ति होता है जो अपनी शॉर्ट हैंड राइटिंग या टाइपिंग से किसी भी भाषण को जहां दो लोगों के बीच की जा रही आम बातचीत को बहुत ही तेज़ी से एक कोड के रूप में लिख सकता है। तो बेसिकली यह एक टाइपिंग का काम है। अगर आप स्टेनोग्राफी को हिंदी में करना चाहते हो तब आप हिंदी में भी स्टेनोग्राफी को कर सकते हो। स्टेनोग्राफी का कोर्स काफ़ी पॉपुलर है, जो आज के टाइम में कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स सिर्फ एक वर्ष का ही कोर्स होता है, जिसमें कुल दो सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो छः महीने तक की होती है। अभी आपसे मैं Eligibility के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं, यानी आप इस कोर्स को आखिर किस प्रकार से कर सकते हो। तो इस कोर्स को करने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करना होगा। चाहे तो आप 10th की क्लास को पास करने के बाद भी आप इस कोर्स को पूरा कर सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं, यानी अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप डेटा एंट्री ऑपरेटर बन सकते हो, आप स्टेनोग्राफर भी बन सकते हो, इसके अलावा आप ऑफिस असिस्टेंट भी आप बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स और टॉपिक्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं, यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के सब्जेक्ट्स और टॉपिक्स आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप computer, awareness of the computer, practical use of Windows operating system, identification of various files etcetera topics और सब्जेक्ट्स आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स और टॉपिक्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे स्टेनोग्राफी ITI Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी, लेकिन अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।